Hello and welcome to RLR Excel Network, मैं हूँ आपका दोस्त और आज की इस awesome वीडियो में मैं आपके लिए कमाल का formula लेकर रहा हूँ और इस formula का नाम है find जी हाँ, find जो की नाम से ही पता चल रहा है कि एक ऐसा formula जो की आपके लिए कुछ find करेगा तो मैं Excel के अंदर क्या find करना चाहता हूँ, उसके लिए मैंने यहाँ पर एक data लिया हूँ जो की आप देख सकते हैं, simple सा, आसान सा और छोटा सा data है, जहाँ पर मैंने एक serial number लिखा हुआ है, x लेकर 6 तक और मैंने अपने blogger का address लिखा हुआ है, जो की है rlrexelnetwork.blogspot.in अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो आप मेरी Excel से related जो वीडियोस हैं, उनको आप देख सकते हैं और कुछ नया सीख सकते हैं, जब भी आप मेरी वीडियोस को देखेंगे तो आपको कुछ नया जरूर सीखनों को मिलेगा, so visit कीजे, अच्छा लगेगा, और उसके बाद letter to find का मतलब है कि मैं कौन सा alphabet ढूड़ना चाहता हूं, उसके बाद हमें find formula क्या करेगा, कि उस letter की position जो है हमें ला कर देदेगा, easy सा formula और कमाल का formula है, जब मैं आपको इसको यूज करके दिखाऊंगा, तो आपको मजा आ जाएगा, उसके लिए type करते हैं is equal to find, उसके बाद find type कर आपको समझ वहा है क्या लिखा हुआ है, शायद मेरी मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को समझ वहा है, इसलिए मैं आपको अपनी language में समझाता हूं कि Bill Gates साब कहना चाहते हैं कि आप किसी text को find out करें, और कहा से find out करें, ये इस formula के अंदर बताएं, और find formula आपको उस text क अंदर से, उस data के अंदर से, उस alphabet की position कहां पर है, कितनी है, ये easily आपके लिए बता देगा, और साथी साथ में यहाँ पर आपको एक खास चीज का ध्यान रखना है कि find जो formula है, वो एक case sensitive formula है, जो upper और lower letter में difference समझता है, so उसके लिए bracket open करते हैं, text मांग रहा है कि आप कौन स Ummта, उसके text को find out कर रहे हैं, तो जो भी text को find out करना चाा रहे हूआ आप उसको select कर दो, जैसे मैं इस text को find out करना चा रहा हैю, कॉमा कहां से find out करना चाह रहे हैं तो जी मैंने कहा कि मेरा यह जो blogger का address है उसके अंदर आप इस alphabat को find out करें उसके बाद कर दिया मैंने bracket को close और bracket को close करने से पहले आप देख रहे हैं आप पर starting number भी कुछ लिखा हुआ आ रहे हैं यह क्या होता है मैं आपको अपने next वाले example में समझाता हूँ सो उसके लिए करते हैं bracket को close और उसके बाद enter यह देखने आप enter प्रेस करते ही इसने बता दिया कि आप जो alphabat find out कर रहे हो जो कि r है वो इस text के अंदर पहले number पर आ रहा है देखने आप easily बता दिया उसने लेकिन एक चीज़ यहां पर आप देख रहे है find formula लेकर वो 1 है इसका मतलब यह है कि find formula जो है जिस text को find करता है उसकी पहली जो position हो सकती है उसको ला कर देता है अगर आप चाहते हैं कि जी मुझे पहली position नहीं चीए मुझे इस text की दूसरी position चीए इस alphabet की तो उसके लिए आप क्या करेंगे is equal to find bracket open कौन से text को find out करेंगे मैंने का इसको find out कर रहा हूं को मा कहा से find out कर रहे हैं उसके बाद position बताओ starting number की वो कहां से start हुआ है तो मैंने कहा कि भई पहला वाला जो मेरा alphabet था वो पहले number फर था तो आप एक काम करो दूसरे number से find out करने की कोशिश करो और उसके बाद कौन से number पर वो alphabet exist कर रहा है उसकी position मुझे बताओ तो मैंने कर दिया bracket को close और enter जैसे मैंने enter किया तो मुझे बता रहा है कि आपने दूसरे number के बाद सर्च करना शुरू किया तो इसने बता दिया कि तीसरे number पर वो alphabet exist कर रहा है देखने आप 1,2,3 तीसरे number पर आपको आ रहा है आर दिखाई दे रहा है तीसरा उसने answer ला दिया अगर मैं इसको दुबारा यूज करके दिखाऊ अपने दूसरे वाले example में is equal to find bracket open मैंने कहा कि मुझे इस वाले text को find out करना है कॉमा कहां से find out करना है मैंने कहा यहां से उसके बाद bracket को close कर दिया enter मार दिया तो इसने बता दिया कि यह जो डबलियो आप find out कर रहे हो यह 12th position के अंदर है देखने आप बहुत यह आसान formula है उसके लिए मैं तीसरा बार आपको यूज करकी दिखाता हूँ is equal to find मैंने कहा इस text को find करो जो की है o, कॉमा इसके अंदर से find out करो उसके बाद bracket close और enter enter मारते ही देखने आप value का error है इसका मतलब कि आप जिस text को find out कर रहे है वो text आपके इस cell के अंदर ही नहीं अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यह जो o लिखा है यह इस o के अंदर यह इस cell के अंदर है लेकिन यहाँ पर जो मैंने o लिखा है वो एक capital o है मैं जिस o को find out करना हूँ वो एक capital o को find out करना हूँ इस data के अंदर से जहाँ पर capital o exist ही नहीं कर रहा है यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि find formula एक case sensitive formula है यानि कि इसके अंदर आप उसी alphabet को choose करने make sure रहे हैं जिसको आप find out करने हैं और जिसके अंदर आप find out करें उनका case sensitive feature match कर रहा हूँ तभी आपके लिए find out formula इसली अच्छी तरीके से find करके लाएगा answer देख रहे हैं आप copy paste करता हूँ ताकि आपको बाकी सबका result नचर आ जाए देख रहे हैं एच भी इसको इस cell के अंदर नहीं बिला तो उसके लिए value के error लेकर आप टी को इसने find out किया तो टी जोए 11th number की position परा है तो उसको इसने return कर दिया awesome formula है कमाल का formula है find so आज की इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में मैं आपको search formula यूज़ करके दिखाऊंगा so तब तक के लिए good bye